कहते हैं कि फोर्स का एक सैनिक या जवान कभी ऑफ ड्यूटी नहीं होता। A soldier is never off duty. Gonda जनपद के मोतीगंज और झिलाही रेलवे स्टेशनों के मध्य गाड़ी संख्या एक पाँच नौ जीरो चार चंडीगढ़ डिब्रूगढ़ एक्सप्रेस के दुर्घटनाग्रस्त होने की घटना के दौरान यह कहावत सौ प्रतिशत सच साबित हुई। घटना के दौरान उसी ट्रेन में उपनिरीक्षक प्रमोद कुमार RPF पोस्ट छपरा पूर्वोत्तर रेलवे वाराणसी मंडल भी रेलवे कोर्ट गोंडा में गवाही के बाद ऑफ ड्यूटी होकर कोच संख्या बी वन में सवार होकर वापस छपरा लौट रहे थे। तभी यह ट्रेन दुर्घटना हो गई। घटना होने पर चंडीगढ़ डिब्रूगढ़ एक्सप्रेस के कई एसी और स्लीपर कोच पटरी से उतरकर पलट गए थे, जिससे चारों तरफ मची चीख पुकार में एक क्षण को उपनिरीक्षक प्रमोद कुमार समझ न पाए कि एकाएक यह क्या हो गया। घटना में उन्हें भी चोटें आई थी, क्योंकि कई यात्री उनका कोच पलटने से उनके ऊपर आ गिरे थे। लेकिन तुरंत उन्हें अपनी वर्दी और ड्यूटी का एहसास हुआ, क्योंकि ऐसी ही स्थिति और परिस्थितियों से निपटने के लिए एक जवान को तैयार और फिट किया जाता है। उनका बी वन कोच 75 से 80 डिग्री झुकी हालात में लटका हुआ था। भगदड़ होने और जिसके पलटने पर कई यात्री, महिलाओं, बच्चों के दबकर ज़्यादा घायल होने की पूरी संभावना थी। इनके द्वारा तुरंत इस दुर्घटना की सूचना लखनऊ मंडल के उपलब्ध RPF नंबरों पर देने के बाद मौके पर पूरी सूझबूझ से कार्य करते हुए कुछ यात्रियों के सहयोग से इमरजेंसी खिड़की और दरवाजे के कांच और शीशे को तोड़कर अपने कोच और दुर्घटनाग्रस्त अन्य कोचों के यात्रियों, महिलाओं और बच्चों को सुरक्षित बाहर निकाला गया। घटना होने पर और लोकल थाना मोतीगंज गोंडा के पहुँचने तक उप निरीक्षक प्रमोद कुमार अकेले ही वर्दी में मौजूद थे, जिनके द्वारा अपनी सूझबूझ, ड्यूटी और कर्तव्यों का बखूबी निर्वहन करते हुए मोर्चा संभालकर घायल यात्रियों, महिलाओं, बच्चों को यथासंभव रेस्क्यू किया गया। कोपागंज थाने की पुलिस के आने पर उनके सहयोग से गंभीर रूप से घायल चार यात्रियों और मृतकों को अस्पताल भिजवाया गया। मौके पर उपनिरीक्षक द्वारा स्वयं भी घायल होने के बावजूद सूझबूझ और RPF ट्रेनिंग में मिली सीख से बिना ड्यूटी के रहते हुए भी अपनी वर्दी का फर्ज निभाकर कई यात्रियों का रेस्क्यू और बचाव किया गया। वह निसंदेह अद्वितीय, काबिले तारीफ और जीवन रक्षक है, जिसके लिए उप निरीक्षक प्रमोद कुमार ने पूरे RPF को गौरवान्वित किया है।